Session 24-25 की सेकेंड वीडियो में आप सभी का स्वागत है। पहली वीडियो पर इतना अच्छा रिस्पांस देने के लिए thank you so much. YouTube पर बहुत सारे कीवर्ड्स पर वो वीडियो नंबर वन रैंक कर रही है। पहली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हमें सेशन की स्टार्टिंग कैसे करना चाहिए और आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं एक बहुत ही शानदार स्ट्रेटजी। अगर इस स्ट्रेटेजी को आप फॉलो करते हैं तो चाहे आप क्लास इलेवेंथ में हो या फिर ट्वेल्थ में हो, आप एक टॉपर बन जाएंगे। और फिर इसके बाद कॉलेज में जाने के लिए जब आप सी यू टी एग्ज़ाम देंगे तो उसमें भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पिछले तीन सालों में पचास हज़ार से ज़्यादा Humanities बच्चों को मैं गाइडेंस और मेंटरशिप प्रोवाइड कर चुका हूं और अब आपकी बारी है। तो जितना भी मेरा एक्सपीरियंस है उसे देखकर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। इसे एंड तक देखिएगा और फॉलो करिएगा, पूरी लाइफ आपकी चेंज हो जाएगी। सीधा इस वीडियो को चालू करते हैं। तो आज की इस वीडियो में सेवन पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इन पॉइंट्स को अगर आप अच्छे से फॉलो कर लेते हैं, अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर लेते हैं, तो इलेवन ट्वेल्थ सी यू टी कहीं पर भी आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। Point number one, M Q plus R strategy. हर एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए यही स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करना है। एम से मेरा मतलब है मेन बुक, जो ज़्यादातर सब्जेक्ट में आपकी एन सी ई आर टी है। तो सबसे पहले एन सी ई आर टी को बहुत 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 अच्छे से आपको करना है। आप बुक से भी कर सकते हैं, आप यूट्यूब वीडियो से भी कर सकते हैं, लेकिन बस आपको एक चीज़ याद रखना है और वो ये है कि एक लाइन भी स्किप नहीं होना चाहिए। एन सी ई आर टी आपको इतने अच्छे से करना है कि आपको पूरी बनने लगे, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप एन सी ई आर टी के आंसर उसमें लिख पाएँ। मैं रटने की बात नहीं कर रहा हूँ, समझने की बात कर रहा हूँ। तो एन सी ई आर टी को बहुत अच्छे से आपको समझना है। फिर इसके बाद क्यू से मेरा मतलब है क्वेश्चंस। देखिए, एन सी ई आर टी करने के बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करना बहुत ज़रूरी है। हर एक चैप्टर में लिमिटेड क्वेश्चन होते हैं, तो अगर हम previous year question, important question answer कर लेते हैं तो हमारा बहुत अच्छे से रिवीजन हो जाता है और हाई चांसेस रहती हैं कि वही क्वेश्चन हमें एग्जाम में भी देखने को मिलते हैं। तो आपके पास एक अच्छी क्वेश्चन बैंक होना बहुत ज़रूरी है। OSWAL GURUKUL मुझे सबसे बेस्ट लगती है। देखिए, मार्केट में बहुत सारे पब्लिशर आते हैं, लेकिन ज़्यादातर बुक में बहुत मिस्टेक्स होती हैं, क्वेश्चन इतने अच्छे लेवल के नहीं होते हैं, तो हम उसे प्रैक्टिस करते हैं ना तो एग्जाम में मदद हमें नहीं मिलती। इसलिए मैं हमेशा OSWAL GURUKUL आपको बताता हूँ। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इलेवन ट्वेल्थ दोनों की बुक अवेलेबल हैं, आप चाहें तो मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं। इस क्वेश्चन बैंक को ज़रूर से परचेज कर लीजिए और सबसे पहले एन सी ई आर टी करिए और एन सी ई आर टी करने के बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करिए। एम क्यू के बाद आर, अब हमें करना है रिवीजन, लेकिन रिवीजन हम थोड़े अलग तरीके से करेंगे। आपने सबसे पहले एन सी ई आर टी करी, फिर आपने क्वेश्चन करे। अब जितने भी क्वेश्चन का आंसर आपसे नहीं बन रहा है, वो क्वेश्चन जिस भी टॉपिक से आया है सिर्फ उस टॉपिक को हम रिवाइज करेंगे। बाकी अगर क्वेश्चन आंसर हमसे बन रहे हैं तो वहाँ पर बार बार रिवीजन करने की ज़रूरत नहीं है। तो याद रखिए, M Q plus R strategy आपको फॉलो करना है हर एक चैप्टर के लिए। फिर tip number two, N H D.
एन से मेरा मतलब है नोट्स। हम तो Humanities के बच्चों को नोट्स प्रोवाइड करते ही हैं, लेकिन आपको खुद के नोट्स भी बनाना है। जब हम लिखते हैं तो हमें याद अच्छे से होता है। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो साथ में नोट्स बनाते जाइए, बाद के लिए मत छोड़िएगा, फिर आप आलसी करने लग जाएंगे। स्टार्टिंग से ही आपको नोट्स बनाना है। ये नोट्स एग्जाम के समय रिवीजन में बहुत मदद करते हैं। फिर इसके बाद एच से मेरा मतलब है हाईलाइट। आपको अपनी बुक भी हाईलाइट करना है। कोई भी इंपॉर्टेंट लाइन आती है या कुछ भी ऐसा आता है जो आप बाद में भूल सकते हैं, डेटा आता है, फैक्ट आता है, उसे आपको हाईलाइट करना है। जब हम बुक हाईलाइट कर लेते हैं, उसमें लिख लेते हैं सारी चीज़ें, तो बाद में रिवीजन करते हैं तो हमें सब याद आने लगता है। हाँ, ये चीज़ मैंने इसलिए लिखी थी, इसे इसलिए हाईलाइट करा था, तो रिवीजन में टाइम बहुत कम लगता है। तो हाईलाइट करना मत भूलिए। और इसके बाद डी से मेरा मतलब है डेटा। बुक में कोई भी data related, fact related line आता है, स्टेटमेंट आता है, उसे ज़रूर से नोट करिए, अंडरलाइन करिए। जब आप सीयूईटी एग्जाम देंगे, सीयूईटी एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन डेटा और फैक्ट रिलेटेड होते हैं। इलेवन ट्वेल्थ के पेपर में भी जो एमसीक्यूज आपको आएंगे, मेजॉरिटी एमसीक्यूज आपके डेटा फैक्ट रिलेटेड ही होंगे और यहीं पर हमारे मार्क्स कट जाते हैं। इसलिए आपको कहीं पर भी डेटा देखने को मिलता है या फिर फैक्ट, तो उसे ज़रूर से देखिए। एक रीज़न है कि हमारे चैनल पर इलेवन ट्वेल्थ की जितनी भी एक्सप्लेनेशन वीडियोस आती हैं उसमें हम एनसीईआरटी की एक एक लाइन कवर करते हैं। सीधा एनसीईआरटी से आपको पढ़ाते हैं, क्योंकि पेपर पूरा एनसीईआरटी से बनता है। अगर एक लाइन भी हम स्किप कर रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। फिर इसके बाद point number three, no skip policy. पढ़ते समय कोई भी टॉपिक ऐसा आता है जो आपसे नहीं बन रहा है, वो आपको डिफिकल्ट लग रहा है, तो उसे स्किप नहीं करना है। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं और फिर इसी रीज़न से वो टॉपर नहीं बन पाते। एक टॉपर कभी भी कोई चीज़ स्किप नहीं करता। अगर कुछ आपको डिफिकल्ट लग रहा है उसमें ज़्यादा टाइम दो, लेकिन उसको कंप्लीट करो। बाद के लिए आप छोड़ते जाओगे तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाएंगी और आखिरी में फिर टाइम ही नहीं बचता है, चीज़ें समझ में ही नहीं आती हैं। एक टॉपर पढ़ने बैठता है तो सब कुछ अच्छे से कंप्लीट करता है। फिर याद रखिए, हमें रहना है वन स्टेप अहेड। अगर आपके स्कूल में चैप्टर नंबर टू चल रहा है तो आपका चैप्टर नंबर थ्री हो जाना चाहिए, थ्री चल रहा है तो आपका फोर हो जाना चाहिए। हमें पूरे समय अपने स्कूल से एक कदम आगे चलना है। इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, हर एक टॉपर ये चीज़ करता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने चैप्टर थ्री पहले ही कर लिया, अब स्कूल में जब चैप्टर थ्री कराया जाएगा तो वहाँ पर बाकी बच्चे पढ़ रहे होंगे, लेकिन आप क्या कर रहे होंगे, रिवीजन। इसके बाद घर पर आकर जब आप फिर से रिवीजन करेंगे तो सेकंड टाइम आपका रिवीजन हो जाएगा और बाकी बच्चों का पहली टाइम ही हो रहा होगा। तो ये करने से ये होगा कि एग्ज़ाम जब पास आएगा तो उस समय बाकी बच्चे अपना रिवीजन स्टार्ट करेंगे और आपका ऑलरेडी दो से तीन बार बहुत अच्छे से रिवीजन हो चुका होगा। तो हमेशा अपने स्कूल से, अपने कोचिंग से आपको आगे चलना है।
सेल्फ स्टडी पर बहुत फोकस करना है। यूट्यूब पर हमारे चैनल पर सब कुछ आपको मिल जाएगा, तो हम आगे रहेंगे अपने स्कूल से। अब इससे पहले हम आगे बढ़ें, दो इंपॉर्टेंट चीज़ें। नंबर वन, वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, आपके लिए हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, और वीडियो को शेयर भी करिएगा। और सेकंड चीज़, वीडियो में जितनी भी बुक्स के बारे में, जितनी भी वीडियोस के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, उन सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपके लिए डाल दूंगा, तो आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन आप चेक करेंगे तो सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फिर इसके बाद एक सवाल आप बहुत पूछते हैं कि एक दिन में कितना पढ़ना चाहिए, तो इसका आंसर सिचुएशन पर डिपेंड करता है। पहले भी मैंने आपको आंसर दिया, आपको अपने स्कूल से आगे चलना है, लेकिन कई बार क्या होता है, एग्ज़ाम पास में आ जाते हैं या फिर स्कूल वाले बहुत धीरे चल रहे होते हैं, हमें ऐसा लगता है कि अब और पढ़ने की ज़रूरत है, तो उस समय क्या करना चाहिए। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला याद कर लीजिए, total remaining chapters divided by total remaining days. For example, आपका एग्ज़ाम आने वाला है और उसके लिए आपको पाँच चैप्टर करने हैं और सिर्फ पाँच दिन आपके पास बचे हुए हैं, तो टोटल रिमेनिंग चैप्टर्स पाँच हुए, टोटल रिमेनिंग डेज भी पाँच हुआ। इसको आप फाइव को फाइव से डिवाइड करिए, आंसर आ गया वन। मतलब एक दिन में अगर आप एक चैप्टर करेंगे तो पाँच दिन में पाँच चैप्टर आपके हो जाएंगे। सबसे अच्छा तरीका यही रहता है, total remaining chapters divided by total remaining days. दिमाग में सोचने की ज़रूरत नहीं है कितना करना चाहिए कितना नहीं करना चाहिए, इस फॉर्मूले को यूज़ करिए और तुरंत पता लगाइए कि आपको कितना करने की ज़रूरत है। फिर सिक्स्थ पॉइंट मैं बोलना चाहूँगा कि अपनी मेहनत को कम करो। देखो, हमें मेहनत करना है वो बहुत ज़रूरी है, लेकिन कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ पर हमें स्मार्ट वर्क करना चाहिए और अपनी मेहनत और अपने टाइम को बचाना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए अगर आपको एनसीईआरटी डिफिकल्ट लगती है तो हमारे चैनल पर line by line explanation videos आपको मिल जाएंगी, टॉप क्लास टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं, आपका टाइम बच गया। आपको नोट्स बनाते नहीं बन रहा, हमारे नोट्स डाउनलोड करिए, उनसे सीखिए कि नोट्स कैसे बनाते हैं, आपका टाइम बच गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आप क्वेश्चन बैंक से करिए, यूट्यूब वीडियो से करिए, अपना टाइम बचाइए। बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं कि सब कुछ हम खुद करेंगे और खुद करने के चक्कर में गलतियां भी बहुत होती हैं, टाइम भी बहुत लगता है, वो हार्डवर्क हो जाता है जिसकी शायद ज़रूरत नहीं थी। तो स्मार्ट वर्क करिए, जहां पर भी आप अपना हार्डवर्क और टाइम बचा सकते हैं वहां पर ज़रूर से बचाइए। फिर इसके बाद आखिरी टिप में मैं तीन अनाउंसमेंट्स करना चाहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट। अनाउंसमेंट नंबर वन, मैंने पहले भी आपको बताया था, इस बार सिलेबस में कोई भी चेंजेस नहीं है। इसका मतलब है कि चैनल पर जितनी भी इलेवन ट्वेल्थ की वीडियोस आई हुई हैं, चाहे वो एक्सप्लेनेशन वीडियोस हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की वीडियोस हो, सारी एकदम अप टू डेट हैं। मतलब वो वीडियोस अगर आप देखते हैं तो पूरा सिलेबस आपका हो जाएगा, उसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है और कुछ भी गायब नहीं है, पूरा सिलेबस आपका हो जाएगा क्योंकि सिलेबस में कोई भी चेंजेस नहीं है। और साथ में जितने भी चैप्टर की वीडियोस बची हुई हैं बहुत जल्दी चैनल पर अपलोड हो जाएंगी, नोट्स बहुत जल्दी चैनल पर अपलोड हो जाएंगे। इसके बाद अनाउंसमेंट नंबर टू, अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम The Twin Bros नाम से है उसे ज्वाइन नहीं करा है तो बहुत बड़ी गलती आप कर रहे हैं, क्योंकि Humanities की सबसे बेस्ट कम्युनिटी हमारे टेलीग्राम पर है। तो टेलीग्राम ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए। और अनाउंसमेंट नंबर थ्री, मैंने एक नया चैनल भी बनाया हुआ है गुरु टेहंगुरिया नाम से, जहां पर एकदम अलग वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। Productivity, growth, books etcetera related वहाँ पर आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो अगर आप प्रोडक्टिव होना चाहते हैं, ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं, तो उस चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये है वो तीन अनाउंसमेंट जो मुझे करनी थी। इसके बाद आखिरी प्रो टिप, एंड स्क्रीन पर आपको मिल जाएगी एक बहुत ही शानदार नए सेशन की प्लेलिस्ट। इस प्लेलिस्ट में जितनी भी वीडियोस आएंगी वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको OSWAL GURUKUL का लिंक मिल जाएगा, ज़रूर से बुक को परचेज करिए, बहुत ही शानदार बुक है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक भी करिएगा और शेयर भी करिएगा। साइनिंग ऑफ, गुरु भैया।